Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम इस डिज़ाइन को बनाएँगे। बहुत ही इजी और बहुत ही खूबसूरत सी KNITTING PATTERN है। इस डिज़ाइन को आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकते हो। बनाने में ये बहुत ही इजी है। अगर आप बिगनर्स हो तो आप इस डिज़ाइन को बना सकते हो। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए फंदे हमने एट के मल्टीपल पे लेने हैं, यानी कि आठ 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 करके हमने फंदे लेने हैं। प्लस हमने लास्ट में पाँच फंदे और एक्स्ट्रा डालने हैं, ठीक है। इसका बैक साइड देखिए, ये इसकी बैक साइड है, ये इसका फ्रंट साइड है। टोटल चार सिलाई में ये डिज़ाइन बनता है। तो चलो बनाना शुरू करते हैं इसे। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने सोलह फंदे तो डिज़ाइन के लिए लिए हैं, आठ और आठ सोलह, प्लस मैंने इसमें पाँच फंदे और ऐड किए हैं। तो इस तरह से टोटल ये इक्कीस फंदे हैं, ट्वेंटी वन स्टिचेस टोटल मैंने इसमें डाले हैं। तो देखिए पहली सिलाई हम सीधी तरफ से लगाएँगे। बॉर्डर बनाने के बाद पहली सिलाई सीधी तरफ से लगाएँगे। तो देखिए पहला फंदा सीधा उतारेंगे, ये हमारा स्टिच है। इसके बाद आठ आठ फंदों में बनने वाला ये डिज़ाइन है। तो देखिए तीन फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो और तीन। देखिए एस स्टिच को छोड़ के तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ लेंगे और पांच फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। देखिए एच को छोड़ के एक, दो, तीन सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच उल्टे। इन्हीं आठ फंदों को हमने पूरी सिलाई पे रिपीट करना है, ठीक है। तो देखिए धागा पीछे कर देंगे, तीन फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ और पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो ऐसा करते करते लास्ट में यहाँ पे चार फंदे बचेंगे। चारों को हमने सीधा बनाना है। तीन फंदे हमारे डिज़ाइन के हैं और एक फंदा ये लास्ट वाला फंदा है स्टिच, इसे भी सीधा ही बनाएँगे। तो इस तरह से ये पहली सिलाई हम बनाएँगे, तीन सीधे पांच उल्टे, तीन सीधे पांच उल्टे। उल्टी तरफ से पहला फंदा उल्टा उतारेंगे। अब देखिए यहाँ पे हम चार फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन और चार। चार फंदे उल्टे बनाने के बाद एक बार सिलाई पे धागा घुमाएँगे, यानी कि हम यहाँ पे एक जाली बनाएँगे और दो फंदे का एक फंदा करेंगे इस तरह से। फिर से एक बार जाली बनाएँगे और दो फंदों का एक फंदा करेंगे इस तरह से।
पूरे फंदे हमने उल्टे ही बनाने हैं, ठीक है? फिर से देखिए, ये जो हमने बनाया है इसी को रिपीट करेंगे। चार फंदे उल्टे, फिर जाली, फिर दो का एक, फिर जाली, फिर दो का एक। देखिए चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, जाली बनाएँगे, यानी कि सिलाई पे धागा घुमाएँगे, दो का एक करेंगे, इस तरह से उल्टा बुनते हुए। फिर से सिलाई पे धागा घुमाते हुए एक जाली बनाएँगे, दो का एक करेंगे, उल्टा बुनते हुए। तो ऐसा करते करते यहाँ पे लास्ट में हमारे चार फंदे बचते हैं, चारों को उल्टा बनाना है। एक, दो, तीन और चार। तो दूसरी सिलाई हमने यहाँ पे इस तरह से बनानी है। तीसरी सिलाई देखिए सीधी तरफ़ से आएगी, थर्ड रो राइट साइड। पहला फंदा सीधा उतारेंगे, इसके बाद इस पूरी सिलाई को हमने सीधा सीधा बनाना है। जितने भी फंदे हैं, डिज़ाइन वाले फंदे भी और जो सीधे फंदे हैं वो भी, सारे फंदे हम सीधे सीधे बनाएँगे। ये हमारी तीसरी सिलाई है। बहुत ही आसान डिज़ाइन है, केवल दो सिलाई में हमारा डिज़ाइन डलता है और दो सिलाई हमारी बिल्कुल प्लेन प्लेन आती है। यहाँ पे ये तीसरी सिलाई पूरी हुई। चौथी सिलाई आएगी उल्टी तरफ से, फोर्थ रो रॉन्ग साइड। पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, इसके बाद इस सिलाई को पूरा उल्टा उल्टा बनाएँगे। केवल दो सिलाई का ही डिज़ाइन है वैसे, और दो सिलाइयाँ तो हमारी प्लेन प्लेन बनाई जाएँगी, एक सीधी तरफ से सीधी और ये एक उल्टी तरफ से पूरी उल्टी। देखिए यहाँ पे ये चौथी सिलाई भी पूरी ही, डिज़ाइन भी हमारा यहाँ पे पूरा हुआ। केवल चार सिलाई का ही ये डिज़ाइन है। फिर से हम जो पहली सिलाई हमने यहाँ पे लगाई है वो हम यहाँ पे लगाएँगे। जो ये पहली सिलाई लगाई है उसे यहाँ पे लगाएँगे। एक बार मैं आपको पहली सिलाई यहाँ पे लगा के दिखाती हूँ। पहला फंदा सीधा उतारेंगे, इसके बाद तीन फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ लेंगे। देखिए जो यहाँ पे बनाए हमने पांच फंदे उल्टे, यहाँ पे पांच फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ, पांच फंदे उल्टे।
एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा पीछे। लास्ट में चार फंदे बचते हैं, चारों को सीधा बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार। देखिए मैंने ये यहाँ पे पहली सिलाई यहाँ पे रिपीट करी है। जो पहली सिलाई यहाँ पे लगाई है वो ही यहाँ पे लगाई है। तो ये जो चार सिलाइयाँ जो शुरू की हैं, इन्हीं चार सिलाइयों को हमने रिपीट करना है। जो दूसरी सिलाई मैंने लगाई है उल्टी तरफ से, वो हम उल्टी तरफ से लगाएंगे। तो इन्हीं चार सिलाइयों को फ्रेंड्स हमने बार बार रिपीट करते हुए जाना है। यहाँ पर देखिए ये इस तरह से आएगा जैसे जैसे आप इसे ज़्यादा बुनोगे। बहुत ही इजी और खूबसूरत डिज़ाइन है, आप ज़रूर इसे बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। पसंद आया हो तो please like, share and subscribe. Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।